नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपनी YouTube channel Prakash EDUTECH में। UP Scholarship 2023-24, अगर आपका भी फॉर्म पेंडिंग है डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से हो रहा है तो ये प्रॉब्लम कब सही होगी और कैसे सही होगी, आगे वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। वीडियो को टिल एंड तक वॉच करना क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बातें आपको मालूम चलेगी वीडियो को अगर आप पूरा देखते हो। साथ ही एक हफ्ते में सही हो जाएगा इन सभी छात्रों का फॉर्म। जी हाँ, सही तो होगा ही, साथ में वेरीफाई हो जाएगा इन छात्रों का फॉर्म। तो कौन से वो फॉर्म हैं जो सात दिनों के अंदर वेरीफाई हो जाएंगे और किन फॉर्म्स को वेरीफाई होने में हफ्ते भर से ज़्यादा का वक्त लगेगा, ये बातें भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बता दूंगा। वीडियो को टिल एंड तक वॉच करने के साथ साथ आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करें और बेल आइकन को हिट कर दें, क्योंकि लगभग सत्तर परसेंट ऐसे बच्चे हैं जो रेगुलर वीडियोस देख रहे हैं मगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं। तो उनसे मेरा अनुरोध है कि प्लीज़ सब्सक्राइब करो, थोड़ा सपोर्ट करो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और आपको scholarship का स्टेटस देखना हो नया वाला तो आपको सिंपली गूगल पे C M help dot in type करके सर्च करना है। पहला इंटरफेस खुल जाएगा और डायरेक्टली आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ से UP Scholarship status 2023-24 दिख रहा होगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जो भी एड्स आते हैं उसको कट करके नीचे स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले आना है और फ्रेश रिन्यूअल जो सा भी आपका फॉर्म है आप यहाँ पे क्लिक करके सिंपल सा अपना scholarship का status, status registration number, password डाल के चेक कर लो, क्योंकि बहुत ज़्यादा बच्चों का फॉर्म बैंक से वेरीफाई हो चुका है और डिस्ट्रिक्ट scholarship से भी वेरीफिकेशन काफ़ी तेज़ी के साथ हो रहा है। तो C M help dot in पर विजिट करके आप अपने फॉर्म को चेक कर लो। आपका भी फॉर्म डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से अभी तक पेंडिंग फंसा हुआ है, कुछ इस प्रकार से हो रहा है। सिंपल सा कि pending at district scholarship committee और बैंक से आपका फॉर्म वेरीफाइड है तो आपको बिल्कुल निश्चिंत रहना है, दाल भात खाना है और सो जाना है, क्योंकि एक हफ्ते के अंदर आपका फॉर्म स्वतः यानी कि ऑटोमेटिक वेरीफाई कर दिया जाएगा डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से। आपको कुछ नहीं करना है और पंद्रह से बीस दिनों के अंदर आपको छात्रवृत्ति की धनराशि भी आपके खाते में मिल जाएगी। तो pending at district scholarship committee वाले बच्चों को कुछ नहीं करना है। जी हाँ, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि अगर आपका भी फॉर्म पेंडिंग है तो आपको कोई काम करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ नहीं करना है, बिल्कुल निश्चिंत रहना है। कुछ बच्चे घबरा रहे थे, सर बताइए क्या होगा कैसे होगा। अगर आपके भाई ने एक बार बता दिया कि निश्चिंत रहना है तो निश्चिंत रहना है, क्योंकि यहाँ जानकारी, यहाँ अपडेट आपको डी डब्ल्यू अधिकारियों से बातचीत करने के बाद मालूम चलती है। आपको तो मालूम होगा कि मेरे रिलेशनशिप वाले भी डी डब्ल्यू ऑफिस में हैं, साथ ही मेरा बहुत ज़्यादा अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट के ऑफिसर से पहचान भी है। पिछले तीन चार साल से मैं इसी फील्ड में एक्टिव हूँ, UP Scholarship के फील्ड में। तो आप लोग आँख बंद करके चैनल को सब्सक्राइब करो और दोस्तों में दबा के शेयर करो। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और आगे की समस्याओं पे बात करें। चूँकि मैं इस टॉपिक को कवर नहीं करने वाला था, लेकिन बहुत ज़्यादा बच्चों का सवाल आ रहा है कि सर हमारा भी इनरोलमेंट नंबर वाली समस्या है, बाकी हमारा फॉर्म बैंक से वेरीफाइड हो गया है, हमें क्या करना चाहिए। अगर आपका भी इनरोलमेंट नंबर की समस्या बरकरार है अभी भी और marks does not match with university uploaded data दिखा रहा है, तो अगर देखो ध्यान देना, करेक्शन के टाइम पे मैं दो बातें अक्सर कहता था कि कॉलेज में जाना, प्रीवियस ईयर के रिजल्ट का फोटोकॉपी जमा कर देना डॉक्यूमेंट्स के साथ, या फिर डी डब्ल्यू ऑफिस जाके जमा कर देना। अगर इन दोनों कामों में से आपने कोई एक काम भी किया है तो भी आप निश्चिंत होकर बैठ जाओ, एक हफ्ते के अंदर आपका फॉर्म वेरीफाई कर दिया जाएगा।
लेकिन अगर अभी तक आपने कुछ नहीं किया और ना ही आपके कॉलेज वालों ने कहा कि हम सही करवा देंगे, आप निश्चिंत रहो, तब के केस में आपको परेशान होना है। आपको नज़दीकी डी डब्ल्यू ऑफिस जाना है, status का फोटोकॉपी, प्रीवियस ईयर के रिजल्ट का फोटोकॉपी ले जाके उनको दिखा देना है, एक एप्लीकेशन लिखना है कि सर देखिए हमारा सारा कुछ ओके है, आप इसको पुनः वेरीफाई कर दीजिए, मतलब एक बार फिर से चेक करके वेरीफाई कर दीजिए, जिससे कि भविष्य में किसी प्रकार की दिक्कत ना हो। आपको बता दूं कि 15 मार्च के बाद छात्रों का पैसा भेजा जाएगा, यानी कि एग्जैक्ट 15 दिन बाद ताबड़तोड़ अंडर ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन के जितने बच्चे हैं उनका पैसा उनके खाते में भेजे जाने की प्रक्रिया जो है वो शुरू कर दी जाएगी। तो ये तो हो गई अलग-अलग बातें अलग-अलग status को लेकर। अब बात करते हैं डायरेक्टली कि आगे की जो समस्याओं को मैंने थंबनेल में मेंशन किया है, अब उसके बारे में बात। Pending at district scholarship committee वाला बता दिया, एनरोलमेंट नंबर वाली समस्या को बता दिया। अब देखो, अगर आपका फॉर्म में किसी प्रकार की कोई गलती नहीं है, फिर भी आपका फॉर्म अभी तक वेरीफाई नहीं हुआ है, तो आपका फॉर्म एक हफ्ते के अंदर वेरीफाई हो जाएगा। या फिर आपने करेक्शन के लिए अप्लाई किया और करेक्शन कर दिया है अच्छे से, सारा कुछ ओके है, तो भी आपका फॉर्म एक हफ्ते के अंदर वेरीफाई हो जाएगा। और अगर आपके फॉर्म में इससे बढ़ के कोई समस्या है तो आपके फॉर्म को वेरीफिकेशन पर या फिर रिजेक्शन में लगभग 8 से 10 दिनों का वक्त लग सकता है, यानी कि अभी भी 10 से 12 मार्च लग सकता है आपके फॉर्म को वेरीफाई या फिर रिजेक्ट होने में, अगर आपके फॉर्म में सच में जेन्युइन में समस्या और आपने कुछ नहीं किया या फिर किया तो बहुत ही लेट किया। और अगर आपका फॉर्म बिल्कुल सही है, ओके है, तो एक हफ्ते के अंदर डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से वेरीफाई कर दिया जाएगा। इसके रिगार्डिंग आपको निश्चिंत रहना है, समझ गए? तो बिल्कुल आपको निश्चिंत रहना है। बाकी का जो भी इन्फॉर्मेशन होगा वीडियो के माध्यम से मैं आपको इत्तला कर दूंगा। I hope कि आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब कर दिया होगा और बेल आइकन को भी दबा दिया होगा, जिससे कि आने वाले समय में कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। तो चलिए मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक thanks.